नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल भगवान लोग पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों आपने वैसे सुना होगा कि कि एक लोटा पानी भी आपकी किस्मत खोलने का काम कर सकता है जी हाँ ये बिल्कुल सच है जियोतिश शास्त्र में ऐसे अनेक उपाए हैं जिनके बारे में कम ही लोगों को पता है कि वे चमतकारिक रूप से अपना असर दिखाते हैं उन जल का प्रयोग अलग-अलग कारियों के लिए अलग-अलग तरीके से किया जाता है जल जहां भगवान शिव की सबसे प्रियवस्तु हैं वहीं पीपल में जल अर्पित करने से भगवान विश्नु लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त होती है आज हमने इस वीडियो एक दूरा सुनने से कोई लाभ नहीं होगा चलो चलते हैं सुनते हैं तोस्तों आज के जो हमारे विडियो का विशय है जल के बारे में है वैसे तो आप सभी लोगों को जल के बारे में अवश्य पता होगा ये कहावत अवश्य सुना होगा जल है तो कल है कहने का मतलब है कि जल ही हमारे जीवन का आधार है संसार जब जल से भरा था जब स्रिष्टी का निर्माण नहीं हुआ था जब संपूर्ण रूप से मानव जाती का निर्माण नहीं हुआ था तो संपूर्ण संसार केवल जल जल से भरा हुआ था और हमारे शरीर पंच धातू से निर्मित है, जिसमें जल का तत्व अधिक है, अर्थात यदि देखा जाए, तो जल के जो तत्व की संख्या है, हमारे शरीर में अत्यधिक है, बिना अन्न के आप बहुत दिनों तक जीवित रह सकते हैं, किन्तु बिना जल के कुछी घंटों में आप देखना आपको बेचैनी होने लगता है, तो जल जो है, जीवन का चिन्ह है, इसलिए इसे अमरित भी कहा जाता है, अमरित होने के साथ साथ ही, कई तरह की हमारी समस्याओं को भी दूर करने का काम करते हैं, आज के जो का विशय है, जल के बारे में मैं आप लोगों को इसका कुछ च परिशानी चल रही है, उस परिशानी को दूर करेंगे और इस विडियो को देखने के बश्चात में 101% डावे के साथ कहना चाहूँगा, यदि आप इस विडियो को देख लेंगे, तो आपके गरीबी को मिटने से, आपके जीवन को बाहर आने से, आपको धन्वान बनने से कोई नहीं रोग सकता इसी के साथ साथ आपके जीवन जो में है उसे दूर करने से दुनिया की कोई भी शक्ती नहीं रोग पाएंगे मितनों बताना चाहूंगा आप जल जब आप जल पीते हैं वाटर पीते हैं ये तन, मन और ये शब्दों को पवित्र करता है और आप सनान करते हैं तो जल और जो जल है तन और मन ये दोनों को धोने का काम करते हैं जल के देवता भगवान वरुन को कहे जाते हैं और ये यक्ष जाती से संबंध रखते हैं और यक्ष जो ये जितने भी सेविका है आपने देखा होगा जो यक्षणी धन देने वाले बहुत सारी यक्षणी होती है और जैसे कि कुबेर जी है ये भी की गणना में आते है तो आज मैं आप लोगों को रात में सोने से पहले एक लोटा जल इस जगह पे रख देना फिर आपकी किस्मत कैसे चमकेंगे आप हमारे वीडियो के टाइटल देखी चुके हैं जनहित एवं जनकल्यान करना इसलिए आप सभी दर्शकों को अच्छे से जानकारी बताये जाते हैं हम चैनल की तरह कोई misleading जानकारी नहीं बताते कोई fake जानकारी नहीं बताते हमारे चैनल म मकसद ही है जनहित एवं जनकल्यान करना हमारे वीडियो में views आए या ना आए इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता यदि हमारे वीडियो को देख करके आप में से किसी एक भी बंदु का आप में से किसी एक भी बहनों का यदि भला होता है तो हमें भी अच्छा लगता है ह हमें भी पुन्य की प्राप्ति होती है तो चलिए मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा जल्द किस तरह से हमारे जीवन को बाहर ये लाने का काम करेंगे हमें हमारे जीवन में धन संबंधी परेशानी है जीवन में किसी भी तरह की परेशानी उस परेशानी से हम कैसे निक जी हमें समस्या में गिरें, इसे निकलने का कोई उपाय वताए। देखिए, आप उपाय करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, कोई बात नहीं, केवल जानकारी के लिए अपनी ग्यान बढ़ाने के लिए, अपने नौलेज बढ़ाने के लिए, अपने नौलेज को आप जो इंप्रूव करने के लिए ये वीडियो ध्यान से देखिएगा, तो एक लोटा जल पलक जपकते दूर कर देगी। आपकी सारी दिक्कत किस तरह आईए? जानते हैं तो हमारे धर्म शास्त्र तथा लाल किताब में सपष्ट लिखे हुए हैं, जो लोग लाल किताब पड़े होंगे, उनके बारे इनके बारे में अवश्य पता होगा। लाल बहुत ही प्राचीन जोदिश बुक हैं, और इसी के साथ साथ बहुत सारे हमारे तंत्र शास्त्र के बुक में भी सपष्ट लिखे हुए हैं। जो जल है, ये जल का प्रतिनिधित्व करता है। कौन वरुण देवता और इसी के साथ ये यक्ष जाती से संबंध रखते। हमें धन प्रदान करता है तो ऐसा समझा जाता है। कोई भी मानव सच्चे मन से पूरे विश्वास के साथ यदि ये उपाय को करेंगे, आपको 100% लाब मिलेंगे, यदि आप लाब आपको हासिल नहीं होता, तो कल आप हमारे चैनल गरुट धर्मार्त को अनसब्सक्राइब कर लेना बिलकुल दावे के साथ कहते हैं। किन्तु ये उपाय करेंगे, पूरे विश्वास रखना है, पूरी श्रद्धा रखना है, क्योंकि श्रद्धा, नियम, सैयम और विश्वास पर टोने टोटके अपने प्रभाव दिखाते हैं, तो आपको करना क्या है? शुकल पक्ष के सोमबार से, जी हाँ, शुकल के सोमबार से आपको शुरू करना है, और पूरे शुकल अर्थात एक कम से कम 15 दिनों तक लगातार पीपल की जड़ में आपको बिल्कुल ही मनोकामना बोलते हुए, मनोरत हुए, आपको जल चड़ाने, अर्थात जल डालना है, तो ऐसा समझा जाता है, ये फिर कोई साधारन उपाय नहीं, भगवान श्री कृष्ण स्वयम गीता में व्रिक्षों में पीपल के व्रिक्षों और आपने अवश्य देखा होगा, लाल किताब में भी ये उपाय स्पष्ट लिखे हुए हैं, तो शुकल पक्ष के सोमवार से, यदि शुकल पक्ष के सोमवार तिथी में क किसी भी शुकल पक्ष के प्रथम दिवस से भी ये उपाय किया जा सकता है, पूरे शुकल पक्ष भर आपको पीपल की जड़ में बिल्कुल ही आपको पीपल की जड़ में आपको जल डालना है, तो बड़े से इच्छा की पूर्ती होती है, किन्तु जब तक ये आप जल ड वैसे तो ये उपाय को माता बहनों को अवश्य करना चाहिए, तो ये ज्यादा लाप प्रदान करते, आप अपने घर के वाइफ को बोल सकते हैं, आप अपने घर में बहन उसे आप बोल सकते हैं, उपाय करने के लिए यदि आपके घर में कोई जैसे की माता श्री भी ये उप पाए करने के लिए बोल सकते हैं, तो शाम के समय में सूर्यास्त के पश्चात एक लोटा जल लेना है, उसमें आपको दो बूंद इत्र की डाल देना है, और एक आपको रेड कलर की पुषपांजली रेड कलर की पुषपा ना मिलने पर, आप जो वाइट कलर की पुषप भी पुषप हो, यदि गुलाबी की पुषप हो, तो फिर इसे अति उत्तम कहे जाते हैं, और यदि की पुषपा ना मिल पाए, तो आप एक काम अवश्य करना कुड़हल की पुषपा ले सकते हैं, यदि ये दोनों पुषपा ना मिले, तो आप जो है, आपको जो बंद पुषपा लीजिए, किन्तु रेड कलर की होना चाहिए, वाइट कलर की होना चाहिए, तो शाम के समय में आपको करना क्या है, एक लोटा जल लेना है, आपको दो बूंद उसमें इतना डालना है, और एक आपको पुषपा उसमें डाल देना है, और इसे घर के द्वार पर आपको रखना है। इसे आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर बिल्कुल ही आपको रखना है। तो इससे क्या होता है? माता लक्ष्मी। सभी मनुष्मी आप मानो ये ना मानो बिल्कुल ही माता लक्ष्मी शाम के समय में सभी मनुष्य के द्वार में आती है। किन्तु हम लोग वैभवशाली होते थे, पहले लोग बीमार नहीं पढ़ते थे, तो यदि अब आज जो है, यदि अब भी यक्रिया शुरू करते हैं, घर के द्वार पर एक लोटा जल, उस मित्र डाल करके पुश्प दान करके रखते हैं, तो इसे लैक्समी का बंधन हो दे हैं, आप म करना शुरू करेंगे, तो लैक्समी स्थाई रूप से आपके घर में बंध जाएंगे, दिन दुगनी रात, चौगनी अपके देखना उसी टाइम से, जिस दिन आप ये उपाय करेंगे, तरक्की होना शुरू हो जाएंगे, मैं छाती ठोक के बोलता हूँ, चैनल में जो ज जानकारी बताये जाते हैं, वह जानकारी अचूक रामबान की तरह कम करते हैं, और चैनल के ही मकसद है, जनहित एवं जनकल्यान करना सही जानकारी बताना देखिए, इसमें तो आपको पोई ज्यादा पैसे नहीं लगने वाले, आपको करके देखने में इसमें क्या हर्ज ह बिल्कुल करके देखिए इसमें लाब मिलेगा इसके पश्चाथ घर के बाहर भी आप जो है जल रखना शुरू कर दें यदि आप घर बाहर से घूम करके आते हैं या फिर आपके घर में कोई महमान आ रहे हैं तो कौन किस भाव से आ रहे हैं कौन किस नियत से आ रहे हैं हमें पता नहीं होता किन्तु यदि आप अपने घर के सामने में जल रखते हैं और जल सींच करके यदि आप वो सामने वाले मानव आपके घर में प्रवेश करते हैं तो जल तत्व उस मानव के साथ में आने वाले नकारात्मक शक्ति को द्वार पे बिल्कुल ही जल रखना चाहिए, आप जहां से भी बाहर से घूम करके आ रहे हैं, बिल्कुल ही घर में घुसने से पहले, कदम रखने से पहले, एक बार जल बिल्कुल ही अपने में डाल लीजी, फिर आप अपने घर में प्रवेश करें, तो आपके घर में, कि शरीर बिल्कुल वो भस्म हो जाएंगे, क्योंकि मनुष्य को छोड़ करके जितने भी संसार में योनी है, कोई योनी जलतत्व को बरदाश्त नहीं कर पाते। यहां तक की प्रेथ के उपर में यदि आप जल डाले तो भस्म हो जाएंगे, क्योंकि ईश्वर ने मनुष्य योनी को सर्वोत्तम योनी बनाए है, और मनुष्य योनी को ही कर्म योनी कह जाते हैं। एक तामबे की लोटी लेना है, और एक लोटा साथ जल लेना है, और आपको इसे अपने बैड के नीचे में रखना है, तकिये के नीचे साइड में रखना है। और जैसे कि गुड़हल के पुष्प है, गुलाब के कोई सा भी पुष्प हो, उसमें आपको इस जल को डालना है, तो आप जैसे नित्यक्रिया शुरू करेंगे, जैसे जैसे उस फूल में, उस व्रिक्ष में आप जो जल डालना शुरू करेंगे, तो उसमें जैसे फूल उस फूल आना शुरू हो जाएंगे, वैसे वैसे आपके जीवन भी खिलना शुरू हो जाएंगे, जैसे जैसे वो जो पौधा में आप जल डालना शुरू करेंगे, बिलकुल ही वैसे वैसे आपके जीवन में बाहर आएंगे, आपके जीवन भी उस पौधे की तरह खिलने ल जाएंगे, मैं जो उपाय बताता हूँ, वो सटीक जानकारी होते हैं, अमूल्य जानकारी होते हैं, क्योंकि यदि आप जो किसी भी जैसे पुष्प में आप जो जल डालते हैं, तो इससे भगवान गनेश जी प्रसन्द मोते हैं, क्योंकि जितने भी पेड़ पौधे हैं, ये सब किसको समर्पित है, ये बुद्ध ग्रे को समर्पित है, बुद्ध ग्रे का स्वामी कौन है, भगवान गणेश जी है, मैं स्ट्रोल आजल की, यदि मैं दुनिया में जाओ तो बहुत सारे इसका बेनिफिट आपको हासिल होगा, बिल्कुल ही, इसलिए मैं संपूर्ण जानकारी विस्तार से नहीं बताता, बीडू लंबी हो जाती है, इसलिए मैं कहना चाहूंगा, आप जो है, नित्य हमने यहां पे चार तरीके बताए है, चार में से दो को अवश्य फॉलो करें, आपके जीवन में बाहर आएंगे, आपके जीवन में समस्या भी दूर होंग वीडियो अच्छा लगाओ, तो एक लाइक अवश्य कर दें, धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए